नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों का निरीक्षण आज से करेंगे अधिकारी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में समग्र शिक्षा अभियान और मध्याह्न भोजन योजना का अधिकारी निरीक्षण करेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने अधिकारियों को जिला आवंटित कर दिया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सूची जारी कर दी है। सभी जिलों की तीन तीन अधिकारियों की टीम बनाई गई है। उन्हें दो दो जिले आवंटित किए गए हैं। ये अधिकारी आवंटित जिलों में दो दो दिन तक निरीक्षण करेंगे। इस दौरान स्कूलों के साथ साथ प्रखंड स्तर पर विभिन्न योजनाओं की मॉनिटरिंग और समीक्षा भी करेंगे। बता दें, हर महीने यह टीम अनिवार्य रूप से अलग अलग जिलों में जाएगी। शुक्रवार और शनिवार को यह निरीक्षण होगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के ये अधिकारी 12 दिसंबर से 21 दिसंबर तक आवंटित जिलों का भ्रमण कर स्कूलों का निरीक्षण कर लेंगे। वहीं 22 दिसंबर इस मामले पर शिक्षा विभाग में बैठक होगी। मौसम केंद्र ने अगले कुछ दिनों का पूर्वानुमान भी जारी किया है। इसमें कहा गया है कि अगले तीन से चार दिनों तक रात के तापमान में किसी बड़े बदलाव के संकेत नहीं है। उसके बाद अगले दो दिन तक तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। इस दौरान तापमान में दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक की गिरावट दर्ज की जा सकती है। पंद्रह दिसंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध छाए रहने का अनुमान है। हालाँकि दिन में आसमान साफ रहेगा, मौसम भी शुष्क ही रहेगा। मौसम केंद्र ने Ranchi और आसपास के इलाकों के लिए कहा है कि 15 दिसंबर तक लोगों को सुबह में कोहरा और धुंध का सामना करना पड़ेगा। अधिकतम तापमान में ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन न्यूनतम तापमान में बदलाव देखा जा सकता है। 15 दिसंबर 2022 तक Ranchi का अधिकतम तापमान 26 से 27 डिग्री के बीच रहेगा, जबकि न्यूनतम तापमान 12 दिसंबर के बाद से गिरावट दर्ज की जाएगी। 14 और 15 दिसंबर को न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाने का अनुमान है। Jharkhand में आज से बिजली कटौती से मिलेगी राहत। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड द्वारा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन से 750 करोड़ रुपए लोन लेने की प्रक्रिया चल रही है। पीएफसी को कागजात भेजे जा चुके हैं। बताया गया है कि 12 दिसंबर को पीएफसी 750 करोड़ में से 204 करोड़ रुपए रिलीज कर देगा। इस राशि का भुगतान डीवीसी को बकाया मद में सीधे पीएफसी से कर दिया जाएगा। इसके साथ ही केंद्र द्वारा बिजली लेने पर लगी रोक हट जाएगी। अब Jharkhand जरूरत के मुताबिक बिजली ले सकता है और लोड शेडिंग की समस्या से Jharkhand को निजात मिल सकती है। हॉकी विश्व कप ट्रॉफी पहुंची Ranchi, cm Hemant ने ट्रॉफी का अनावरण किया। मेंस हॉकी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जमशेदपुर के बाद रविवार को Jharkhand की राजधानी Ranchi पहुंच गई है। यहां पहुंचने पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इस ट्रॉफी का अनावरण किया। इस मौके पर उन्होंने हर्ष व्यक्त करते हुए कहा कि इस ट्रॉफी को देश के कई राज्यों के कई शहरों में ले जाया जा रहा है, जहां खेल प्रेमी और आम जनता इसको देख रहे हैं। हॉकी इंडिया की इस पहल से विश्व कप हॉकी प्रतियोगिता के प्रति एक माहौल तैयार होगा।
उन्होंने इस आयोजन के लिए हॉकी इंडिया के पदाधिकारियों और खिलाड़ियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी है। बता दें कि भुवनेश्वर और राउरकेला, उड़ीसा में आगामी 13 जनवरी 2023 से मेंस हॉकी वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है। dumka के सरस मेला में ग्रामीण महिलाओं का हुनर। Jharkhand की उपराजधानी dumka में गांधी मैदान में 10 दिवसीय पलास आजीविकोत्सव सरस मेला का उद्घाटन राज्य के मंत्री आलमगीर आलम एवं मंत्री बादल पत्रलेख के अलावा dumka विधायक बसंत सोरेन एवं अन्य द्वारा किया गया। आगामी 20 दिसंबर तक आयोजित होने वाले इस सरस मेले में विभिन्न राज्यों के अलावा Jharkhand के लगभग सभी जिले से पहुँचे महिला समूह द्वारा स्टॉल लगाकर अपने उत्पादन की प्रदर्शनी सह बिक्री की जा रही है। मेले के उद्घाटन के अवसर पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि यह सरस मेला स्थानीय महिलाओं द्वारा उत्पादित की गई वस्तुओं को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने की है। जिस प्रकार डेयरी प्रोडक्ट और पापड़ से महिलाओं के समूह ने अपनी पहचान देश दुनिया में स्थापित की, वहीं पहचान Jharkhand की महिलाओं द्वारा तैयार प्रोडक्ट को हिंदुस्तान के कोने कोने में पहुंचाकर बनाई जाएगी। पलामू टाइगर में तेंदुए ने बच्ची पर किया हमला, हुई मौत। पलामू टाइगर रिजर्व स्थित छिपादोहर पश्चिमी क्षेत्र के ग्रामीण इलाके उकामाड़ में एक तेंदुए ने 12 वर्षीय बच्ची किरण कुमारी पर हमला कर दिया है। इस हमले से किरण कुमारी गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल किरण को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां रविवार की सुबह उसकी मौत हो गई। मृतक किरण लातेहार प्रखंड अंतर्गत औरिया गाँव की रहने वाली थी। उसके पिता का नाम विष्णु सिंह था। वह अपने फूफा दिलीप सिंह के घर में रह रही थी। ईडी की कार्रवाई से Jharkhand सरकार को कोई खतरा नहीं, मंत्री आलमगीर। Jharkhand की उपराजधानी dumka में पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने हाल के दिनों लगातार हो रही ईडी की कार्रवाई पर कहा है कि Jharkhand सरकार ने सोच लिया है, जब तक केंद्र में ऐसी सरकार रहेगी हमें इसी माहौल में काम करते रहना होगा। एक पैर कभी बाहर रहेगा कभी अंदर। उन्होंने कहा है कि ईडी की जो कार्रवाई हो रही है उससे सरकार को कोई खतरा नहीं है। हाँ, मेंटल डिप्रेशन होता है, काम की क्षमता प्रभावित होती है, लेकिन जनता ने जो हमें आशीर्वाद दिया है उनके लिए हमें काम करना है और महागठबंधन की सरकार अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा करेगी। मंत्री आलमगीर आलम ने जोर देकर कहा है कि उन पर जो टेंडर मैनेज करने के लिए फोन पर बातचीत करने का आरोप लगाया जाता है, यह सरासर बेबुनियाद है। अपने 20 साल के राजनीतिक करियर में आज तक किसी को टेंडर संबंधित कार्य को लेकर फोन नहीं किया हूं। Jharkhand में कांग्रेस की प्रदेश कमेटी का ऐलान। कांग्रेस पार्टी ने अपनी Jharkhand इकाई में बड़ा बदलाव करते हुए शनिवार को राज्य में एक राजनीतिक मामलों की समिति, ग्यारह उपाध्यक्षों, पैंतीस महासचिवों, बयासी सचिवों और एक नई कार्य समिति नियुक्त की है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने 26 सदस्यीय राजनीतिक मामलों की समिति के पैनल में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के प्रभारी अविनाश पांडे, राज्य इकाई के प्रमुख राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा, रामेश्वर उरांव और अजय कुमार की नियुक्ति की है। कार्यकारिणी में शामिल होने वाले आलमगीर आलम, रामेश्वर उरांव, अजय कुमार, कांग्रेस अध्यक्ष कार्यालय से जुड़े समन्वयक प्रणव झा और गौरव वल्लभ शामिल हैं। गुजरात में Jharkhand भाजपा के सभी पूर्व सीएम शपथ ग्रहण में होंगे शामिल। गुजरात में मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल के शपथ ग्रहण समारोह में Jharkhand भाजपा से जुड़े रहे सभी पूर्व मुख्यमंत्री शामिल होंगे। पूर्व मुख्यमंत्री सह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा जहां पहले ही केंद्रीय पर्यवेक्षक बनकर अहमदाबाद गए थे, वहीं शपथ ग्रहण में भी वे शामिल होंगे। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी और पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास भी अहमदाबाद में शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। नारकोटिक्स के लिए हर जिले में खुलेगा अलग मालखाना। Jharkhand के प्रत्येक जिले में नारकोटिक्स से जुड़े केस की जब्ती का सामान रखने के लिए अलग से मालखाना बनेगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देश पर एनसीबी के अधिकारियों के साथ राज्य पुलिस के अधिकारियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी। इसके बाद राज्य पुलिस के अधिकारियों को इसके लिए निर्देश दिया गया था। राज्य पुलिस को निर्देश दिया गया था कि नशे से जुड़े कारोबार व उन मामलों में जब्त सामान को रखने के लिए अलग से मालखाना बनाया जाए। इसके बाद राज्य सीआईडी ने इस संबंध में सभी जिलों के डीसी को निर्देश दिया है कि वे नारकोटिक्स से जुड़े कांड के प्रदर्शों को रखने के लिए एक मालखाना बनाए। जिले के जिस थाने में नशे का सामान जब्त हो उसे उसी मालखानों में रखा जाना है। प्रोन्नति से भरे जाएंगे हाई स्कूल में प्रधानाध्यापकों के पद। Jharkhand के सरकारी हाई स्कूल में खाली पड़े प्रधानाध्यापकों के पद प्रोन्नति से भरे जाएंगे। वर्तमान में राज्य के सोलह हाई स्कूलों में मात्र सैंतीस में ही अस्थायी प्रधानाध्यापक हैं। शेष 1626 हाई स्कूल प्रभारी प्रधानाध्यापकों के भरोसे संचालित है। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशक सुनील कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को रिपोर्ट तलब की है। शिक्षा विभाग ने हाई स्कूलों के स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की रिपोर्ट मांगी है। हाई स्कूलों के वैसे स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक जिनकी योग्यता स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक की है, उनकी सर्विस बुक पिछले पाँच साल से कम की स्थिति और उनके क्रियाकलाप पर पूरी रिपोर्ट देने को कहा गया है। मोरहाबादी के चिल्ड्रेन पार्क में न्यू ईयर मेला 22 से। मोरहाबादी मैदान के चिल्ड्रेन पार्क में 22 दिसंबर से 2 जनवरी तक न्यू ईयर मेला का आयोजन होगा। चिल्ड्रेन पार्क प्रबंधन ने बताया है कि मेले में डेढ़ सौ से अधिक स्टॉल लगाए जाएंगे। आयोजन स्थल पर हर दिन अलग अलग तरह की सजावट होगी। विभिन्न प्रतियोगिताओं और मनोरंजन कार्यक्रमों का भी आयोजन होगा। प्रवेश निःशुल्क रहेगा। रविवार को मौके पर आयोजित समारोह में जगदीश कुमार, एल्विन रोजरियो समेत अन्य कलाकारों ने मनमोहक प्रस्तुति दी। आकाश कुमार और सिद्धार्थ ने लोगों का मनोरंजन कराया।
बीएड में नामांकन के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग शुरू। राज्य के बीएड कॉलेजों व संस्थानों में सत्र 2022-24 में नामांकन के लिए प्रथम राउंड की ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया रांची विश्वविद्यालय ने रविवार को शुरू कर दी है। पहले दिन एक हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के आवेदन प्राप्त हुए। बता दें कि उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की ओर से इस बार बीएड में नामांकन के लिए काउंसलिंग का दायित्व रांची विश्वविद्यालय को दिया गया है। इसके माध्यम से राज्य के 136 बीएड कॉलेजों की तेरह हज़ार छः सौ सीटों पर नामांकन होना है। सीएम के साथ बैठक में राजद नेता की नाराजगी दूर। राष्ट्रीय जनता दल के Jharkhand संगठन के नेताओं की नाराजगी दूर करने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आवास पर राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष संजय सिंह यादव, प्रदेश प्रधान महासचिव संजय प्रसाद यादव सहित वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की। इस दौरान महागठबंधन में राजद को नज़रअंदाज करके सीएम ने शिकायतें सुनी और भरोसा दिलाया है कि अब जब भी महागठबंधन की बैठक होगी उसमें राजद के प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंह यादव का या प्रधान महासचिव शामिल होंगे, उन्हें बाकायदा आमंत्रित किया जाएगा। 17 दिसंबर को Ranchi में भारत जोड़ो यात्रा। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के रूट चार्ज में भले ही Jharkhand नहीं हो, लेकिन राहुल गांधी की यात्रा को समर्थन देने के उद्देश्य से Jharkhand में लगातार भारत जोड़ो यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। इसी क्रम में एक बार फिर से 17 दिसंबर को Ranchi में भारत जोड़ो यात्रा निकाली जाएगी, जिसमें कांग्रेस के सभी प्रदेश स्तरीय नेता शामिल होंगे। इस यात्रा को ऐतिहासिक बनाने के लिए रविवार को प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में Ranchi महानगर कांग्रेस कमेटी और Ranchi जिला कांग्रेस कमेटी की एक संयुक्त बैठक आयोजित की गई। इसमें महानगर अध्यक्ष डॉक्टर कुमार राजा और Ranchi जिला अध्यक्ष डॉक्टर राकेश किरण महतो संयुक्त रूप से उपस्थित थे। नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण पर 13 जनवरी को सुनवाई। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने के मामले में सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई 13 जनवरी को होगी। इस दौरान Jharkhand सरकार के मुख्य सचिव को इस मामले में कोर्ट ने नोटिस पर जवाब भी देना है। गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी द्वारा दाखिल अवमाननावाद के मामले में यह सुनवाई होगी। बता दें कि सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने सर्वोच्च न्यायालय में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने को लेकर Jharkhand सरकार के विरुद्ध जनहित याचिका दायर की थी। धन्यवाद।